हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं आपको बताने वाला हूँ आज अलग-अलग तरह की जो फिट्स आती है जटके आते हैं एपिलेपसी उसके बारे में मैंने कहीं वीडियो में इसके पहले जिक्र किया हुआ है आज थोड़ा उसको अलग रूप से आपको बताता हूँ क्या होता है कि दो तरह की एपिलेपसी की बीमारी आती है मतलब ब्रेन जिसका और इन ब्रेन में भेजे में है उसकी बात मैं कर रहा हूँ एपिलेपसी जटके मिरगी एक तो एक कुछ तभी कारण है जिसको होता है सेकंडरी एपिलेपसी कुछ तभी कारण है उसके वज़े से फिट आ रही है दुसरा होता है कि प्राइमरी एपिलेपसी जब कोई कारण नहीं है और बिना कारण की भेजे में कुछ तभी ऐसे इलेक्ट्रिकल इंपल्सिस तैयर हो जाती है इलेक्ट्रिकल इंपल्सिस तैयर होते और उसके वज़े से फिट आ रही है पहले कुछ तभी है उसके वज़े से जटके आ रही है जैसा बुखार आ गया तो जटकी आ सकते बुखार में बच्चों में काफी असर मतलब यो दिखता है फिर दिमाग को मतलब बेजे को मार लग घे हेड इनिवरी हो गई वह एक कारण होसकता है तो दिमाग में खून का दावरा कम पहुँच रहा है तो जड़की आएंगे या कोई ट्यूमर हो गया बेजे में कोई tumor हो गया, उसके वज़ा से हो सकता है, या ऐसे कोई बीमारी बेजे की है, कि जिसके वज़ा से secondary, जटका आना चलो जाएंगा, epilepsy आएंगा, तो उसके लिए पिर वो जो बीमारी पहले वाली जो है, उसका ईलाच करना पड़ेगा, उसके सास्ता बी लेपसिका ही इलाच करना पड़ेगा, việc काफी सारे इसका अलावा वीमारी ऐसी है, कि जिसके जो fit है कि जिसके लिए कोई कारण हमको दिखाई देता नहीं है भेजय में है तो बीमारी भेजे की है तो fit है तो मिर्गी है तो जटके ही brain के वजह से मगर वह electrical impulses जो है बिजली जैसी चमकती है वैसा एकदम बिजली चमकती इतना चमकना चलो जाता है दिमाग में इ जो हो हो जाए गगा एक मिनिट बहुत स्थ बहुत ज्याना होगे दू-ती मिनिट चलती है और उसमें वैक्ति को है वो इससद्सदनली रिजाएगा खड़े गिर जाएगा प्राद जरासे गिर जाएगा इदम बेशच हो जाएगा बेश होने के बात में हाथ पर में च़ट जटके आना उसको शुरू हो जाएंगे, तो शुरू में वो आवाज करेंगा, ऐसा जोर से मुह से आवाज हो जाएंगी, आखे उपर गई हुई है, और एक दम गिर जाएगा, और गिरने के बाद में फिर उसको जटके आएंगे, हाथ और पर ऐसे पूरे धाड़ेंगा, घस कोई कुछ करता है, कोई उसको चपल सुंगाता है, उससे कुछ नहीं होता, क्योंकि एक देड़ मिनिट के बाद में जटके जो आना है, आते रहते हैं, जटके आना बन हो जाते, वो शांत हो जाता और बेहोश रहता है, जो लोग आजू-आजू रहते हैं, उनके एक ही काम है, कि उसका जो उसकी जो गर्दन है, वो एक तरफ ऐकरना है, एक तरफ करने का है, जाग जो आता है, मौंसे वो पोचने का है, मुपमे कुछ डालने का नहीं है कुछ सुमगाने को देने का नहीं है उसको फुछ कुछ भी तक्लीफ नहीं होंगी या कुछ मार लगे नहीं अORHHHH कुछ अहिसको भीए जूब करने का यह हो देड़े देड़ दो मिनिट में वो आप यह ूश में जाता है पांच मिनिट में या दस मिनिट में उच में आ जाएगा यह जो बीमारी है इसका कारण ढूंडने के लिए जब हमारे पास में जब लाते हैं पेशेंट को फिर हम क्या करते कि उसका इलेक्ट्रों के फेलोग्राम निकालते हैं EEG कि जिससे वेजय में क्या विमारी है वो बिक्ति है उसका डागनोसिस हो सकता है या फिर CT scan निकालते हैं पिर CT scan में कुछ डाउट आ गया है कुछ शक आ गया कि कुछ तभी है अंदर तो फिर MRI निकालते हैं ब्रेन का और फिर कुछ कारण ही दिन मिलता है तो वो कारण का हिल ये फिट का विशय ऐसा रहता है कि वह 15 जिन में महने में एक बार किसको आती है जिनको 15 जिन में या महने बर में एक बार आती है तो लोग उसका रिलेशनशिप अमास उया पुरुणिमा को लगाते हैं कि महां से आ गई तो फिट आ रही है या पूर्णी मा आ गई तो फिट आ रही है मतलब फुल मून दे और मो मून दे तो ऐसा कुछ उसका रिष्टा नहीं है अंदर्श अद्धा बिल्कुल करने का नहीं है उसके लिए बहुत सारी दवाईया भी निकलिए और यह फिट के बेखलींस ऐसी आपास में उसको कुछ दिन तक काम नहीं करने करने या तैरने के लिए अलौग नहीं करना चाहते है या गाड़े के उपर अलौग जटका उसको आ गया तो उसके पीछे जो बैठे लोग है जो टेक्सी वो ड्राइव कर रहा है ट्रेन कला रहा है तो काफी सारे लोगों को खत्रा हो सकता है तो medically they are unfit जब तक वो control नहीं होता पुरा fit का चटका तब तक उनको यह सब allow नहीं करना चीए तो उनको completely पूरा अच्छा normal life हो जी सकते है कुछ इसमें बीमारी में कुछ ऐसी दवाई है जो दवाई देने के बाद में आंको खुझली आके तो ऐसा कुछ खुझली होगरे आ ग तो कभी-कभी ऐसा होता है कि उनको जनम के समय जब जनम लेते हैं बच्चे उस समय उनको मतलब जनम के बाद में बच्चा रोटा है तो रोटा नहीं है इसका मतलब उसको oxygen जितना जाना चाहिए था वो oxygen प्राणवाई दिमाग तक गया नहीं उसको hypox हो गया तो जैसा हो सकता है कुछ-कुछ लोगों को जैसा मंगोलिजम की बीमारी डाउन सिंड्रोम जिसकी आखे ऐसी तेडी रहती है तोड़ा मुह हैसा छोटा रहता है उसको ऐसी अकल ठीक रहती है समझ थोड़ी कम IQ नॉर्मल यह जिस बिलो नॉर्मल मगर उसका उसका ग्रोध बरा फिर लोग पुछते कि वही यह जो विमारी इसकी शादी है यह बैखती कि शादी हो सकती क्या तो शादी हो सकती है शादी में कोई अर्चन नहीं है मगर जिसी लड़की है तो क्या करते है लड़की वाले यह चुपाते है बात फिर शादी के बात में मालूम पड़ जाता क कि लडगी को फिट आ रही है और फिर प्रॉबलम घड़ी गड़ी हो जाती है या लड़के को यह lebih फिट आ रहे तो लड़के वाल बतातेर नहीं लड़की वालों को और फिर उनको ऐसा लगता कि हमारा बिश्फास्गात हो गया हमको बता हैह नहीं तो बताना जदूर ही अरचन यह बताया तो कोई शाजी करेगा नहीं इसलिए बताया तब भी तखलिब एँ नहीं बताया तब तखलिब है अब बताया तो अच्छा है ट्रांसफलरंस ही ताकी फिर बात में हमको खसा दिया ऐसा कि इसको लगता नहीं है यह लोग बच्चे भी कर सकते हैं बच्चों को भी प्राब्लम ऐसे नहीं अनुमोंशिक नहीं है कि माप आपको फीट आती है तो बच्चों को फीट आइंगे ऐसा कुझ जरूरी नहीं है की यह वीडियो बताये शेयर करो ओ दबा यही बराबर फिया डोस में लेते हैं बराबर मात्रा में लेते है तो 101 टक्का फिट अच्छे हो सकते हैं तो उनको ज़रूरी वीडियो शेयर खोंड आप सब्सक्राइब करो लायक करो थैंक यूव बैरी मच्छ